आज हम बात करेंगे नीश्याम की हैंड वाइंडिंग मसीन के बारे में इसके साथ में क्या-क्या समान आता है ये किस परकार से चलती है सारी डिटेल आपको इस वीडियो में बताऊंगा अगर हमारे चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें यह आप देख सकते हो जे नीश्याम की हैंड वाइंडिंग मसीन है इसके उपर इस परकार से स्टिकर लग गए आता है यह ISO सेंटीफाइब कंपनी है बहुत पुराणी कंपनी है बहुत अच्छी मसीन बनाना आती है आप इसमें हैंड वाइंडिंग मसीन भी ले शकते इसकी सबसे पहली खासियत है यह एलमुनियम और कोपर दोनों से वाइंडिंग करती है बहुत सी मशीन ने आती है जिसमें कोपर से ही वाइंडिंग होती है एलमुनियम से वाइंडिंग नहीं होती है एलमुनियम का वायर होता है जो हमारा वह तूट जाता है तो आप देख सक आप यह इसका बटन है आप इसको दबा देते हो तो यह जीरो हो जाता है इस परकार से आप चलाते हो तो इसमें counting चलती है इसमें इस परकार की पिलास्टिक की गिरारी लगी होती है इसके साथ में ये कुप्पी आती है वायर के उपर रखने के लिए स्टील की एक पलेट आती है इसके साथ में बारा डाई ये आती है देख सकते हो आप दो मैने मसीन में लगाई हुई है ये डाई पेवर स्टील से बनी होती है डाई लाइफ टाइम तक खराब नहीं होती नाई इसमें जर लगता है मेरी ये मशीन दो साल पुराणी हो चुकी है अब भी आप देख सकते हो इस पे ओरिजिनल कमपनी का पैंट होता है पैंट कभी उतरता नहीं है नहीं जर लगता है पैंट पे इससे आप 12-14-16 इस्टेटर की वैंडिंग कर सकते हो यहां तक की 18-20 इस्टेटर की वैंडिंग हो जाती है इनी डाई से तो 12-14-16-18-20 तक के इस्टेटर आप वैंडिंग कर सकते हो इस मिशीन की सैटिंग इस परकार से की गई है आप हाथ से जब वैंडिंग करते हो तो हमारा तार नहीं छिलता है नहीं टूटता है इसकी ड़ाइ सेटिंग् направ हाथ से दो मिनटों में कर सकते हो बिना पेचकस लगाई दोनों डाई को आप असानी से हाथ से खोल कर यह नट दिये हुए है दोनों नट को आप असानी से हाथ से ही खोल सकते हो हाथ से ही टाइट कर सकते हो बाकी मशीन की तरह नहीं है जिसमें पेचकस का यूज करना होता है टाइम भी लगता है चेंज करने में die setting में इसमें die setting की कोई हो सकता नहीं है आपने ये nut खोलना है सिद्धा die लगा देना है उसके बाद stator आपको लगा देना है stator के लिए आप देख सकते हो इस परकार का ये nut है आप इसे खोल सकते हो जिससे ये आगे पिछे होती है इस परकार से यहां पर आप इस्टेटर डाल सकते हो इसमें यहां पर इस्टेटर लगता है अगर किसी भाई को यह मंगानी है तो दिये हुए नमबर पर कॉंटेक्ट कर सकते हो इनी नमबरों पर कॉंटेक्ट करें इसके अलावा किसी नमबर पर कॉंटेक्ट ना करे निश्याम की ये हैंड वाइंडिंग मसीन बहुत ही अच्छी मसीन है मैं खुद दो साल से यूज कर रहा हूँ आप किसी के बकाये में आकर कोई दूसरी मसीन ना ले जिससे आपको प्रेशान नहीं हो निश्याम की मसीन खरीदे आप चाहाँ आप हैंड वाइंडिंग मसीन ले या विजली वाली लेकिन निश्याम की मसीन से अच्छी कोई मसीन नहीं है पहले मैं भी एक दूसरी मसीन लाए था उसमें बहुत प्रेशान हुआ था अगर कोई भाई नया वाइंड रहा है तो निश्याम की मसीन ले असानी से आख मीच के वाइंडिंग करे बेफिकर ओकर तो इसके साथ में यह समान आता है मैंने आपको दिखा दिया है डाई आती है इसके साथ में एक यह स्टेल की पलेट आती है इसके साथ में एक बुक आती है जिसमें सभी फैन का डाटा लिखा होता है अगर किसी भाई को और कोई जानकारी चाहिए तो वो कॉमेंट कर सकता है इस्टेटर सेटिंग के लिए यहाँ पर यह दोनट दिये हुए है उपर की तरफ में एक दिया हुआ है इसी परकार से यहाँ पर दोनट दिये हुए है बीच में स्पिरिंग लगा हुआ है तो यह मशीन आप एक बर खरीद होगे तो दादा ले पोता बरत होगे यह जल्दी से मशीन में कोई प्रोलम नहीं आती है